बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया रहा दोस्तो डेली व्लोग में आपका स्वागत है तो दोस्तो राजा की सवारी के मजे मैंने तो बहुत ले लिये और अब आए हैं सवार जो इसमें थोड़ा सा क्या है सवार से भी कभी कभी घोड़ा चलवाना चाहिए क्यूंकि जो टीचर होता है वो तो टीचर ही है हम लोग थोड़ा सा अलग हिसाब से चलाते और जो सवार है वो अलग हिसाब से चलाते हैं अपने तो इस वीडियो में द उसमें घोरा थोड़े सी वैसी मत्टी पे चल रहा होगा जैसे जो जूता हुआ खेत होता है और जो दूसरे दिन की ट्रेंटि asking लिए उसमें गोड़ा एक सी जमीन पर चल रहा है बाकी आप देखिए और बताइए कि मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है बाकी डेली विलोग में मस्ती चल रही है यह देखिए यह बुट्टा होता है ना बुट्टा उसकी फसल है यह मक्का गी तो चलिए शुरू करा जाए यह देखिए राजा घूमा यह एक ग्राउंड बना लिया है अपने लिए गोड़े चलाने के लिए सब यह कि गोड़े इसी पर चलते हैं उस्ताद अपने हसाब से चलाते हैं गोड़ों को हम और आप एक नॉर्मल तरीके से बैठते हैं यह समझ लेते हैं गोड़े भी कि कौन उस्ताद है और कौन नया सलमान उस्ताद बना कर ला रहे हैं गोड़े को देखी पैर उठाके गोड़े चलने वाले होते हैं वह ऐसा होता है जैसे बहुत सी बट्टी ऐसी होती है जिसमें प्रेता है जैसे वलोत्रा उसमें पैर गड़ते हैं तो जो पैर उठा के गोड़ा चलता है उसको जादा असान ही रहती है उसी तरह की चाल इसकी राजा की भी आप देख जह मेरे पास पहले जो घुड़ी थी उसकी इस तरह की नहीं ती देखिए त्रेन यही होती है असलिए ट्रेन नहीं और इसमें ज्यादा तागत भी पड़ती है यह मट्टी है ना यह जुता हुआ केट इसमें ज्यादा आप कह सकते हैं कि ज्यादा गोड़े की तागत पड़ती है देहिए यह आरा है राजा हमारे चलाने का तरीका लग है यह सवार दुपिया दुआधार बगा रहे हैं बहुत बढ़ी अस्ताथ तो देखिए ट्रेनिंग स्टार्ट हो चुकी है अभी घोड़े को वार्म अप किया जा रहा है वार्म अप बहुत जरूरी है और यह जो फील्ड है यह लेवल हुई है और थोड़ी कि अलग टायप की फील्ड है और अभी घोड़े को वार्म अप कर रहे है गोल जतकर में कoque जिटना वोब अजाएंगा अगोड़ा उतना गरम पड़ेगा और उतना इस अच्छा रहेगा तो सब्सक्वार सल्मान कि बमक रार है अब यह देखते हैं कि राजा किस तरह से अभी दीरे-दीरे स्पीट बगड़े गया मैदान यह अच्छा एक कल वाला जादा जुता हुआ था उसमें पैर जादा जा रहे थे और यह थोड़ा सा अलग टाइप का ट्रेक है अब देख सकते हैं कैसा है इस पर गया है पैर गुसेंगे नहीं तो यह देखिए अब थोड़ी से नों नहीं आवाज लगाई है और गोड़ा गेम बनाने लगा है क्या बात है उस्ताद बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया राजा शाबाज तो गोल चक्कर की यह प्रेक्टिस हो रही है और मौसम यह देखिए क्या गेम बना रहा है बहुत बढ़िया भई मौसम सुबह का है तो अच्छा है इस टाइम गोड़े को चला ले क्या बात है भई राजा बेटा बहुत बढ़िया भई उस्ताद बहुत बढ़िया तो यही है देखिए मैं आपसे कह रहा था कि सवार और हम लोगों के चलाने में बहुत फर्क है और एक अच्छी चाल सेर राजा को दोड़ा रहे हैं सल्मान उस्ताद तो यही है के देखिए घोड़े की ट्रेनिंग बहुत जरूरी है मैं बार-बार कहूंगा हम अपने हिसाब से चलाते हैं लेकिन कभी-कभी सवार को भी बुलाना चाहिए क्यूंकि जो जिसका काम है व है बहुत बढ़िया कि एक अगात पर ले लिया वही बहुत बढ़िया तो देखिए पहले दिन की ट्रेनिंग में और दूसरे दिन की ट्रेनिंग में आपको काफी फर्क देख रहा होगा बताइए जरूर क्योंकि आज और कल में कह सकते हैं अच्छा फर्क है पूरा राउंड नो ने एक आज से लगा दिया तो ये देख रहे हैं आप और गोड़ा बड़ी रहा है बराबर बहुत बड़ी है भई बहुत बड़ी है ये देखिए और अबाज लगा के थोड़ा गेम मना के और बहुत बड़ी है भई बहुत बड़ी है क्या बात है भई क्या बात है बास रोग लोग हो गया आज के लिए काफी है इतना तो ये देखिए सल्मान उस्ताद ने आज और कल में का भी फरक आगया आज आज में और कल में बहुत इंप्रुमेंट है गोल चक्कर में अच्छा है ना चलो दिन पर दिन बढ़ेगी दोस्तों आपने राजा की चाल देखी और सल्मान उस्ताद हमारे साथ हैं सल्मान उस्ताद को भी देख को चाल डाल देते हैं छली है इंडल डेली आता रहेगा डेली व्लोग मैं भी आपको राजा की दो दिन की चाल दिखाई आप कमेंट करके जरूर ही कौनसी में ज्यादा मया या मैं बहुत अच्छी लगती है यह बहुत धन्यवाद उनका और जो नहीं करते हैं उनका भी धन्यवाद चलिए मिलते नए वीडियो में तो तब तक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यूटूब पर और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और फेस्बुक पर भी फॉलो करें जान्यवाद टो